एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ सूजी से चार तरह के नाश्ते की रेसिपी और इसे बनाएंगे बहुत ही कम तेल में, बहुत ही हेल्दी ये बन करके तैयार होगा और इसे बनाने के लिए ज़्यादा हमें तेल की ज़रूरत नहीं पड़ता है। दो से तीन चम्मच तेल में आप इस तरह से मतलब एक नाश्ता बना करके तैयार कर सकते हैं। तो इसी तरह से मैंने यहाँ पर चार तरह के नाश्ते की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सूजी से बनाएंगे इसे, बहुत ही हेल्दी भी है। आप इसे अपने लंच बॉक्स में लेके जा सकते हैं या फिर बच्चों के टिफ़िन में भी इसे दे सकते हैं। बनाना भी बहुत आसान है, इजी तरीके से ये बन करके तैयार भी हो जाता है। तो इसे हमने कैसे बनाई हुई है चलिए आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। वीडियो अगर पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर हमने मिक्सी जार ले ली है और इसमें डालेंगे एक कप सूजी। मोटा वाला बारीक वाला कोई सा भी ले सकते हैं क्योंकि इसको हमें पीसना ही है। और एक कप इसमें दही डालेंगे और इसमें अभी पानी नहीं डालना है। एक चम्मच इसमें तेल डालेंगे, चाहे तो डालिए नहीं तो इसको स्किप कर सकते हैं। तेल डालने से क्या होगा कि सॉफ्ट बन करके तैयार होता है। इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, दो हरी मिर्च डाल देंगे और इसके बाद जो है क्या करेंगे कि इसको ढक्कन लगा करके और इसको अच्छे से हमें पीस लेना है। तो यहाँ पर मैंने पानी का यूज़ नहीं करी है। अगर आपको लग रहा है कि ज़्यादा गाढ़ा है तो पानी डाल सकते हैं। यहाँ पर दही जो है थोड़ा सा पतला था इसलिए यहाँ पर पानी का यूज़ मैंने नहीं की है। दस मिनट के लिए ढक करके इसको रख देंगे जिससे कि सूजी जो है थोड़े से फूल जाए। तो ये देख सकते हैं दस मिनट हो चुके हैं और पहले से थोड़ा सा ये गाढ़ा सा लग रहा है देखिए। तो इसमें मतलब पानी का यूज़ हमें नहीं करना है, अगर आप चाहें तो कर सकते हैं अगर ज़्यादा गाढ़ा लगे तो। तो इस तरह से क्या करेंगे, एक छोटा चम्मच इसमें डाल देंगे इनो। इनो डाल करके और इसमें थोड़ा सा डालेंगे पानी, जिससे कि जो इनो है मतलब चारों तरफ अच्छे से मिक्स हो जाएगा पानी डालने से। और जैसे ही इसको मिक्स करेंगे ना, चारों तरफ एकदम अच्छे से मतलब बबल्स आने लगता है। तो जब भी इसको बनाना हो तभी इसमें इनो डालें, जिससे कि इनो अच्छे से एक्टिवेट रहे और जो हम नाश्ता बनाएंगे एकदम से सॉफ्ट बन करके तैयार होता है। तो इस तरह से मिक्स कर लेना है। और यहाँ पर मैंने छोटी-छोटी यहाँ पर कटोरियाँ मैंने ली हुई है, तो आपको जिसमें भी बनाना हो आप आराम से बना सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसको क्या करेंगे कि हल्का हल्का इस तरह से तेल से ग्रीस कर लेंगे, जिससे कि ये चिपकेगा नहीं। और इस तरह से इसमें हमें ये जो हमने सूजी का बैटर बनाई है इसमें डाल देना है। देखिए तो इस तरह से पूरा भरना नहीं है, इसको खाली ही रखेंगे। अगर भर देंगे तो पूरा ये बाहर निकल जाएगा जब इसको पकाएंगे तो, इसलिए इसको हमें भरना नहीं है, हल्का खाली ही रखेंगे। तो जिस भी बर्तन में बनाना आसान हो उसमें आप आसान तरीके से इसे बना करके तैयार कर सकते हैं। ये चिपकता बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ही आसानी से ये निकल जाता है। और इस तरह से इसके ऊपर थोड़ा सा मैंने लाल मिर्च का पाउडर डाल दी है, जिससे कि इसका लुक है ना एकदम से प्यारा सा आ जाए। चाहिए तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो इस तरह से डालने के बाद जो है इसको क्या करना है कि हमें स्टीम करना है। तो मैंने कढ़ाई में पानी रख दी है, पानी में उबाल आ रहा है तो इसके ऊपर इस तरह से हमें कटोरियाँ को रख देना है। इस तरह से जाली वाली प्लेट में जो रखेंगे ना तो अच्छे से स्टीम होता है। तो इस तरह से रख देंगे और ये जो हमने छोटा छोटा जो प्लेट रखी है इसमें भी इस तरह से रख देंगे। चाहे तो दूसरे बर्तन में भी इसको स्टीम कर सकते हैं। तो इसको रखने के बाद जो इसको ढक देंगे और लगभग 10 से 12 मिनट तक इसको क्या करेंगे कि पकाएँगे मीडियम आंच पे। तो देखिए यहाँ पर 10 से 12 मिनट में ना ये क्या होता है, बहुत ही आसानी से ये पक जाता है। तो ये अच्छे से पका है कि नहीं इसको चेक करने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर टूथपिक डाल करके और इसको इस तरह से चेक करेंगे। देखिए बिल्कुल भी इसमें चिपक नहीं रहा है, इसी से पता चलता है कि ये बहुत ही बढ़िया सा ये बन करके तैयार हुआ है। तो देखिए यहाँ पर इसको निकाल करके और ठंडा कर लेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो अपने आप ही पूरा आसानी से ये निकल जाएगा। तो इसको ठंडा करने के बाद ही इसको निकालेंगे। देखिए कितना अच्छे से ये निकल गया, बिल्कुल भी ये कटोरी में जो है चिपका नहीं है। देखिए कितना आसानी से ये निकल गया है, बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी ये बन करके तैयार हुआ है। देखिए तो इस तरह से ये जो प्लेट है इसमें भी देखिए इस तरह से बस हाथों से ही करेंगे ना, बहुत ही आसानी से ये निकल जाता है। देखिए कितना आसानी से ये निकल गया, देख सकते हैं। और एकदम बढ़िया सा इसमें जो है जाली आया है। देखिए कितना ज़्यादा ये बढ़िया टेस्टी सा ही बन करके तैयार हुआ है और इसे बनाना भी बहुत आसान है, आप इसे झटपट बना करके तैयार कर सकते हैं। तो इसके साथ अपने मनपसंद चटनी बना करके तैयार कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो तरह की चटनी बनाई हुई है जो कि बहुत टेस्टी लगा इसके साथ खाने में और बनाना भी बहुत आसान है। आप देख ही सकते हैं कि कितना ज़्यादा ये स्पॉन्जी और सॉफ्ट ये बन करके तैयार हुआ है। तो इस तरह से आप एकदम से आसान तरीके से suji ka nashta बना करके तैयार कर सकते हैं। और इसको मैंने सिर्फ एक कटोरी सूजी से मैंने बनाई हुई है। देखिए कितना ज़्यादा सुपर टेस्टी बन करके तैयार हुआ है। ये हमारा टेस्टी सा nasta जो है बन करके तैयार हुआ है। मनपसंद चटनी के साथ आप इसे खा सकते हैं। तो चलिए अब दूसरा बनाते हैं और इसे भी बनाना बहुत आसान है और सच में बहुत टेस्टी लगता है। इस नाश्ते को बिना तेल का बना करके तैयार करेंगे और इसके साथ में बनाएंगे टेस्टी सा चटनी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं।
सबसे पहले एक मिक्सी जार लेंगे और इसमें डालना है हमें एक कप सूजी। एक कप से थोड़ा कम इसमें दही डाल देंगे और आधे कप इसमें पानी डाल देंगे। इसके बाद जो है इसमें डालना है हमें स्वाद अनुसार नमक। नमक डाल करके और इसको जो है हमें पीसना है। तो ज़रूरत पड़ने पर इसमें पानी डाल सकते हैं और इसको पीस लेना है। तो इस तरह से देख सकते हैं हमें इसको गाढ़ा ही पीसना है, ज़्यादा पतला नहीं रखना है। मिक्सी में थोड़ा सा रह गया था तो मैंने इसमें पानी डाल करके और इसको अच्छे से मतलब मिक्स करके और इसमें डाल दी है। तो इस तरह से हमें बैटर को अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए इसको ज़्यादा पतला भी नहीं रखेंगे और इसको ज़्यादा हमें गाढ़ा भी नहीं रखना है। देख सकते हैं इस तरह से हमें बैटर बना करके तैयार करना है। इसके बाद जो इसको क्या करेंगे, ढक देंगे लगभग 10 मिनट के लिए, जिससे कि सूजी जो है थोड़े से फूल जाए। तब तक क्या करेंगे, यहाँ पर चटनी बना करके तैयार कर लेंगे। हाफ कप मैंने रोस्टेड मूंगफली ली है, इसको मिक्सी जार में इस तरह से डाल देना है। दो बड़े चम्मच यहाँ पर भुना हुआ चना दाल है, इसमें डाल देंगे।
दो चम्मच, सॉरी, दो हरी मिर्च इसमें डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच इसमें डाल देंगे जीरा। तो कच्चा जीरा का यूज़ कर रही हूँ। इसके बाद जो है इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। खट्टा के लिए थोड़ा सा इसमें इमली डालेंगे। अगर इमली ना हो तो यहाँ पर नींबू का रस भी डाल सकते हैं। इसके बाद जो है इसमें पानी डाल करके इसको अच्छे से हमें पीस लेना है। तो देखिए यहाँ पर हमारा चटनी रेडी हो चुका है। अब इसमें क्या करेंगे, राई और लाल मिर्च और करी पत्ता का इसमें तड़का लगा लेंगे, जिससे कि चटनी और भी टेस्टी बन करके तैयार हो। तो आप इसे एकदम से दो मिनट में इस चटनी को बना करके तैयार कर सकते हैं, बहुत आसान है बनाना। तब तक यहाँ पर आप क्या करेंगे, चटनी रेडी हो चुका है तो बैटर चेक कर लेंगे। तो देखिए पहले से ये बैटर जो है गाढ़ा हो चुका है, जिससे कि हमने जो सूजी डाली थी इसमें सूजी जो है पहले से फूल चुकी है, तो यहाँ पर ये गाढ़ा हो चुका है। अब इस बैटर में क्या करेंगे कि यहाँ पर एक मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने काट करके डाल दी है, दो हरी मिर्च काट करके डाल देंगे,
एक मीडियम साइज़ के प्याज काट करके डाल देंगे। इसके बाद जो है एक छोटा कटोरी धनिया पत्ता काट करके इसमें हमें डाल देना है।
सब्ज़ी अपने हिसाब से इसमें और भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि गाजर हुआ, कैप्सिकम और भी जो भी सब्ज़ियाँ पसंद हो इसमें डाल सकते हैं। जो नहीं पसंद हो स्किप भी कर सकते हैं। आप इसे बिना सब्जियों को भी बना करके तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से सब्जियाँ डालने के बाद जो है हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसके बाद जो है एक छोटा चम्मच यहाँ पर इनो डालेंगे। इनो डाल करके अच्छे से मिक्स करेंगे। तो जब इसे बनाना हो तभी इसमें इनो डालें, जिससे कि इनो जो है अच्छे से एक्टिवेट रहे, जिससे कि जो इस हम हम यहाँ पर nasta बना रहे हैं वो एकदम से सॉफ्ट बन करके तैयार होता है। तो इस तरह से देख सकते हैं, मिक्स करेंगे तो एकदम से ये देखिए बबल्स आ गया है पूरा। अब इसको तुरंत ही हमें बनाना होता है। तो इसके लिए क्या करेंगे कि यहाँ पर मैंने ये जो केक वाला टीन होता है इसी को मैंने ली है और इसको अच्छे से तेल से ग्रीस कर लेंगे, जिससे कि ये चिपकेगा नहीं। इस तरह से हमें बैटर जो है इसमें डाल देना है। तो इस तरह से इसको अच्छे से टैप कर देंगे, जिससे कि अच्छे से ये सेट हो जाए। इसके बाद जो है अब इसको हमें पकाना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि इसमें थोड़ा सा मैंने चाट मसाले का पाउडर, भुना हुआ जीरे का पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर इसके ऊपर इस तरह से डाल दिए, जिससे कि एकदम से प्यारा सा इसका लुक आ जाता है। इस तरह से डालने से ये ऑप्शनल है, चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब इसको हमें पकाना है, जिसके लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई में पानी रख दी है। पानी में उबाल आना शुरू हो जाए तो इसको इस तरह से रख सकते हैं। रखने के बाद जो है इसको क्या करेंगे, ढक देंगे। और ढकने के बाद जो है इसको तेज़ आंच पे 10 मिनट तक स्टीम कर लेंगे। 10 मिनट में आसानी से ये पक जाता है, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। 10 मिनट बाद जब ढक्कन हटाएँगे तो देखिए अब इसमें बताने की ज़रूरत नहीं है कि कितना बढ़िया ये बन करके तैयार हुआ है। देखिए ये ऊपर से पूरा फट भी गया है, इसे पता चल रहा है कि अच्छे से ये पक चुका है। अब इसको हमें निकाल लेना है। इसके बाद जो है इसको ठंडा कर लेंगे और ठंडा होने के बाद ही इसको निकालेंगे। इससे क्या होगा कि बहुत ही आसानी से ये निकल भी जाता है। तो इस तरह से देख सकते हैं कितना प्यारा सा इसका लुक आया है। तो पहले क्या करेंगे, इसको हमें साइड साइड से इस तरह से चाकू से क्या करना है कि इस तरह से हमें लगा लेना है, जिससे कि और भी आसानी हो इसे निकालना।
अब इसको किसी भी प्लेट में इस तरह से हमें उल्टा करके अच्छे से इसको निकाल लेना है। देखिए कितना बढ़िया से ये निकल चुका है। ये जो बर्तन है इसमें बिल्कुल भी लगा भी नहीं है। तो इसको क्या करेंगे कि उल्टा कर लेना है। उल्टा करने के बाद जो है इस तरह से हमें कट कर लेना है। देखिए कितना बढ़िया से ये कट हो रहा है। बहुत ही सॉफ्ट भी ये बन करके तैयार होता है। बहुत ही मतलब जल्दी बन करके तैयार भी होता है और इसको बिना तेल का हमने बना करके तैयार करी है तो बहुत ही हेल्दी भी है ये। तो इस तरह से देख सकते हैं कितना बढ़िया ये बन करके तैयार हुआ है। मैंने इसको इस तरह से ब्रेड जैसा, ब्रेड का जो स्लाइस होता है ऐसे ही मैंने इसको कट करी है और मैं पास से दिखा रही हूँ। देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट ये एकदम से जाली वाला बन करके तैयार हुआ है। बहुत टेस्टी लगता है, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और ये जो हमने चटनी बनाई है बहुत टेस्टी लगता है इसके साथ खाने में। तो एक बार इस तरह से बनाइए, बहुत टेस्टी लगेगा।
और देख ही सकते हैं कि बिना तेल का इस नाश्ते को हमने बना करके तैयार की है। और इस चटनी के साथ ना सच में बहुत टेस्टी लगा खाने में, तो ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए नेक्स्ट बनाते हैं, जिसके लिए देख सकते हैं कितना देखने में ही प्यारा एकदम लुक आया, मन कर रहा अभी खा जाऊँ। तो चलिए एकदम से सुपर टेस्टी सा ये जो है नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। अब बहुत ही सॉफ्ट ये बन करके तैयार होता है, देख सकते हैं तोड़ने से कितना ज़्यादा सॉफ्ट बन करके तैयार हुआ है। तो चलिए इसे भी बनाना शुरू करते हैं।
सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर एक कप सूजी लेंगे। आप मोटा वाला बारीक वाला कोई सा भी सूजी का यूज़ कर सकते हैं। एक कप दही डालेंगे, थोड़ा सा पानी डाल करके स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। इसको जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद क्या करेंगे कि इसको हमें ढक देना है लगभग 10 मिनट के लिए। इसको क्या करेंगे, ढक करके रख देंगे जिससे कि सूजी थोड़े से फूल जाए। तो इस तरह से 10 मिनट देख सकते हैं हो चुके हैं और पहले से ये गाढ़ा हो गया है पूरा, सूजी जो है काफ़ी अच्छे से फूल चुकी हैं। तो इस तरह से मिक्स करने के बाद देख सकते हैं काफ़ी ये गाढ़ा सा हो गया है। तब इसको क्या करेंगे, इस तरह से मिक्सी के जार में हमें डाल देना है। इसको पीसना है। तो पीसने से क्या होता है, बहुत सॉफ्ट ये बन करके तैयार होता है। हाफ कप मैंने भींगे हुए पोहा का यूज़ करी है। तो इस तरह से पोहा डाल देंगे और पानी डालेंगे। तो पानी थोड़ा थोड़ा डाल करके इसको जो है हमें अच्छे से पीस लेना है। एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। तो देख सकते हैं इस तरह से हमें इसको पीस करके तैयार कर लेना है। बहुत ही आसानी से ये पीस जाता है। बस पानी क्या करें कि थोड़ा थोड़ा करके डालें पीसते वक्त। इस तरह से एक बड़ा चम्मच क्या करेंगे, डालेंगे इनो फ्रूट सॉल्ट। इससे क्या होगा कि बहुत ही सॉफ्ट ये बन करके तैयार होता है। तो देख सकते हैं पहले से कितना ये एकदम से झाग जैसा हो गया है। तो इसको तुरंत ही बनाना होता है, इसलिए जब बनाना हो तभी यहाँ पर इनो डालें। डालने के बाद इस तरह से देख सकते हैं अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी इसको हमें पकाना है, तो चलिए इसको गैस की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर तवा पर क्या करेंगे, थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। इसमें ज़्यादा तेल का ज़रूरत नहीं पड़ता है। आप चाहें तो इस यहाँ पर तेल का इस्तेमाल नहीं भी करेंगे तो भी एकदम से बढ़िया सा ये बन करके तैयार होगा। तो इस तरह से ब्रश की हेल्प से क्या करेंगे, चारों तरफ इस तरह से हमें तेल लगा देना है।
इसके बाद जो है इस तरह से छोटा छोटा हमें इस तरह से बनाना है। तो इस तरह से एक बड़ा स्पून इस तरह से डालना है और इसको ज़्यादा फैलाने का ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप ही सेट हो जाता है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर तवा पे तीन डाली है। आप चाहें तो यहाँ पर बड़ा भी बना सकते हैं या फिर इस तरह से अगर बच्चों को देना है तो छोटे छोटे इस तरह से बना करके टिफ़िन बॉक्स में दे सकते हैं। इसके बाद जो है इसके ऊपर डाल देंगे प्याज और टमाटर, थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे और इसी तरह से सारा पे डाल देंगे। यहाँ पर चाहें तो मिर्ची भी डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं मिर्ची नहीं डाल रही हूँ। इस तरह से क्या करेंगे, अच्छे से हमें सब पे डाल करके थोड़ा थोड़ा साइड साइड में तेल लगा देंगे, जिससे कि नीचे के साइड जो है अच्छे से सीके। तो इस तरह से अब क्या करना है, इसको हमें ढक देना है लगभग चार से पाँच मिनट के लिए और मीडियम आंच पे इसको क्या करेंगे, पकने देते हैं। इस तरह से देख सकते हैं, जैसे ही लगे नीचे का साइड सिक चुका है, इस तरह से ढक्कन हटा के दूसरे साइड भी हमें इसको अच्छे से पलट देना है। देखिए कितना बढ़िया से ये एकदम से नीचे के साइड अच्छे से सिका हुआ है। तब दोबारा इसको ढकने का ज़रूरत नहीं है, इसको खुला में ही इस तरह से हमें अच्छे से सेक लेना है। देखिए कितना बढ़िया एकदम से प्यारा सा इसका कलर आया है, सच में बहुत टेस्टी लगता है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत पसंद आएगा। तो इस तरह से देख सकते हैं एकदम से बढ़िया सा ये सीख चुका है। तो इस तरह से देखिए मैं पास से दिखा रही हूँ, देखिए कितना ज़्यादा बढ़िया ये बन करके तैयार हुआ है। तब इसको क्या करेंगे कि निकाल लेंगे और इसी तरह से बाकी सारे बचे हुए बटर का हमें बना करके तैयार कर लेना है। साथ में बनाई है नारियल की चटनी, जो कि बहुत टेस्टी लगता है इसके साथ खाने में। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और वीडियो अगर पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और ये जो नाश्ता है बहुत टेस्टी, बहुत ही सॉफ्ट ये बन करके तैयार होता है। इस नाश्ते को बनाने में ज़्यादा तेल का भी ज़रूरत नहीं पड़ता है और कम तेल में बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही जल्दी ये बन करके तैयार हो जाता है। तो देख ही सकते हैं कम तेल का कितना सुपर टेस्टी एकदम से सॉफ्ट जो है ये नाश्ता बन करके तैयार हुआ है। तो चलिए नेक्स्ट बनाते हैं और इसे भी बनाना बहुत आसान है, बहुत ही कम तेल में इस नाश्ते को बना करके तैयार करेंगे। जब भी कम तेल में कुछ हेल्दी सा नाश्ता खाने का मन करे तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। तो बनाना शुरू करते हैं।
इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर क्या करेंगे कि मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक कप सूजी। ये नॉर्मल सूजी है, इसका इस्तेमाल मैं कर रही हूँ तो एक कप सूजी ले लेंगे और उसके बाद डाल देंगे यहाँ पर लगभग आधा आधा कप दही है तो इसको डाल देंगे इसमें। इसको डालने के बाद क्या करेंगे, यहाँ पर स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद इसमें हम अब क्या करेंगे कि थोड़ा सा पानी डालेंगे और डालने के बाद इसको अच्छे से मिला लेना है हमें।
तो मिलाने के बाद देखेंगे कि यहाँ पर ये कुछ इस तरह से गाढ़ा सा हो गया तो इसमें थोड़ा सा और पानी डालेंगे और डालने के बाद इसको अच्छे से हमें मिला लेना है। मिलाने के बाद इसको ढक करके 10 मिनट के लिए रख देंगे। यहाँ पर 10 मिनट हो गया है, अब चेक कर ले रहे हैं। तो 10 मिनट बाद देखेंगे कि यहाँ पर सूजी जो है काफ़ी अच्छे से फूल गया है, ये थोड़ा गाढ़ा सा हो गया है। तो इसको हमें थोड़ा फैट लेना है ताकि सूजी जो है थोड़ा हल्का हो जाए। तो इसको फेंटने के बाद अब इसमें डालेंगे यहाँ पर मैं दो कच्चे आलू को मैंने यहाँ पर कद्दूकस कर ली है। यहाँ पर महीन वाला कद्दूकस मैंने कर ली है, एकदम बारीक वाला। आप यहाँ पर उबले हुए आलू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो हरी मिर्च को मैंने बारीक काट ली है और एक बड़े साइज़ का टमाटर को मैंने इस तरह से काट ली है। थोड़ा सा मैं यहाँ पर करी पत्ते को मैंने काट के इसमें डाल दे रही हूँ और यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे एक चम्मच। उसके बाद क्या करेंगे कि यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ पर धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं और इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है पूरा अच्छे से, ताकि इस पूरा जो भी हमने इसमें डाली है अच्छे से मिक्स हो जाए सब। तो लगभग हमें इसे दो से तीन मिनट अच्छे से मिला लेना है। यहाँ पर ये अच्छे से मिल गया है, तब इसमें ये डाल देंगे एक चम्मच जीरा। कच्चा जीरा का यूज़ कर रही हूँ तो एक चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा से काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो डालने के बाद इसको अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है सब। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। तो चलिए अब बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने स्टोव पे पैन रख दी है। पैन थोड़ा सा गर्म हो गया है तो इसमें डाल देंगे एक चम्मच के करीब यहाँ पर तेल डालेंगे। यहाँ पर बहुत ही कम तेल में ये नाश्ता बनाएँगे। तो तेल डालने के बाद इसको इस तरह से चारों तरफ़ फैला लेंगे और जो हमने यहाँ पर सूजी का बैटर बनाई हुई है इसमें डालेंगे। आप यहाँ पर बड़ा छोटा अपने हिसाब से साइज़ बना सकते हैं। तो इसको डालेंगे और थोड़ा सा फैला देंगे इस तरह से। चारों तरफ़ से अच्छे से ये फैल गया है। तब इसको क्या करेंगे कि ढक देंगे। ढक करके लगभग हमें इसे तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकने देना है। तो देखिए थोड़ी देर में आप जब इसे चेक करेंगे तो ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। तब इसको क्या करेंगे, नीचे से भी देख सकते हैं अच्छे से ये मतलब थोड़ा भी पैन में चिपका नहीं है, चिपकता नहीं है। तब इसको दूसरे साइड ऐसे पलट देंगे ताकि दूसरे साइड भी अच्छे से ये सीख जाए। तो इस तरह से इसको दबाते हुए हमें अच्छे से पका लेना है। तो ये देखिए दोनों साइड भी अच्छे से पक गया है। तो देखिए कितना अच्छा ये कलर आ गया है, बहुत ही बढ़िया ये बन गया है, बन करके तैयार हो गया है। काफ़ी अच्छे से ये पक भी गया है। तो इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे इस प्लेट में निकाल लिया। तो इसी तरह से बचे हुए बैटर का भी बना करके तैयार कर लेंगे। इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, खाने में भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप यह यह बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्ची थोड़ा कम कर दें।
और काफ़ी ज़्यादा ये टेस्टी लगता है खाने में तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो देखिए मैंने यहाँ पे दूसरा भी बना ली है। इस नाश्ते को आप किसी भी चटनी के साथ बना करके खा सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है ये नाश्ता। नहीं तो अगर चटनी नहीं तो ऐसे भी खा सकते हैं, ऐसे भी टेस्टी लगता है, क्योंकि यहाँ पर हमने कुछ सब्जियाँ भी डाली हुई हैं।
जिससे
जिससे कि ये नाश्ता काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार हुआ है। ये काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी होता है ये नाश्ता। तो आप इसे सुबह के breakfast में ज़रूर बनाएं या फिर शाम के नाश्ते में भी आप इसे बना सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। देख सकते हैं दोनों तरफ से काफ़ी अच्छे से ये सिका हुआ भी है, ये बिल्कुल भी कच्चा नहीं है।
तो इस तरह से मैंने यहाँ पर चार तरह के सूजी से बने कम तेल में नाश्ते की रेसिपी मैंने शेयर की है। इनमें से कौन सा सबसे ज़्यादा आपको पसंद आया मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.